News Nasha, आदत हर खबर की।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं vinita yadav. यूं तो चर्चाएं बड़ी जोर शोर से हो रही हैं कि भाई प्रधानमंत्री narendramodi 2024 का चुनाव जीत लेंगे। संसद ने भी जिस आत्मविश्वास के साथ उन्होंने 370 सीटों का आंकड़ा सामने रख दिया, प्लस एनडीए के साथ 400 सीटों का आंकड़ा सामने रख दिया। क्या वाकई में स्थिति ऐसी है अंदर, या फिर स्थिति कुछ और कह रही है? स्थिति कह रही है कि भाई थोड़ी सी कमर कस लीजिए, थोड़े से तैयार हो जाइए और थोड़े से और वार कीजिए, थोड़ी और चाणक्य बुद्धि लगाइए, थोड़ा और जोड़ तोड़ कीजिए। ये सब चीजें कर रही है BJP, और या फिर यूं कहें कि ये सब नहीं करेगी तो इस आंकड़े तक नहीं जा पाएगी। तो फिर मोदी जी ने आंकड़ा सामने कैसे रख दिया? कैसे इस आंकड़े के आधार पर वो चुनाव जीतने वाले हैं, या फिर जो कहा उसके आधार पर इस आंकड़े तक वो चले जाएंगे? ये समझने की यहां पर जरूरत है। मैं आपको बताऊं कि जिस तरह से पिछले 10 साल से लगातार BJP की सरकार चल रही है, उसके चलते एंटी इनकम्बेंसी हो रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। नंबर वन। नंबर टू, जो युवा मोदी जी के लिए भागा चला आता था, 18 साल से 25 साल तक का वो युवा जो कि उनके लिए आंखें मूंद करके मोदी मोदी चिल्लाता था, उसमें अब कमी आ गई है। BJP के खुद की पूरी जो रिपोर्ट आ रही है उसमें युवा उनसे अलग थलग हो रहा है, उसकी वजह दिखाई दे रही है। सबसे इंपॉर्टेंट तीसरी बात कि महंगाई, बेरोजगारी, ये चीजें उस पर असर कर रही हैं। अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा मुद्दा है। भारत सरकार की योजनाएं बहुत बड़ा मुद्दा है जो कि युवाओं को अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर पा रही है। अग्निवीर योजना तो आप जानते हैं किस तरह से उसमें बदलाव किया गया। किसान आंदोलन जब सामने हुआ तो उसका असर भी युवा पर बहुत बड़ा पड़ा, क्योंकि जिस तरह के फैसले सरकार ने लिए हैं पिछले इन 10 सालों में, उसमें जनमानस में युवा पर इसका बड़ा असर पड़ रहा है, जो कि भूलिए मत देश का वोटर है, उस पर बहुत बड़ा असर पड़ा है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं यहां पर इनकी पूरी उस पटकथा की जो कि ये कह रही है कि 370 सीटें आ सकती हैं, तो कैसे ये आंकड़ा आ सकता है? इसमें सबसे बड़ा रामबाण इन्होंने यही चलाया कि राम का बाण चला दिया। अब ये राम का बाण जो है वो कितना भेदेगा स्थिति को, इसकी तैयारी इन्होंने करी है। मैं आपको बता दूं कि राम बाण कुछ भी नहीं है और वो बहुत कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन यहां BJP हार नहीं मानती है। अब BJP को पता है कि ये जो स्थिति है इसका असर भी जनता के ऊपर उतना नहीं हो रहा है। हाँ, 35 प्लस की उम्र वाले जो लोग हैं उन पर इसका असर दिख रहा है। वो भावनाओं के साथ जुड़े हुए हैं, जीवन के एक वक्त को थोड़ा जी चुके हैं और ये जानते हैं कि भगवान के साथ ये बड़ी जरूरत पड़ती है। उनकी उस साइकोलॉजी के साथ में बहुत अच्छा ये खेल सामने नजर आ रहा है। BJP जो है यहाँ पर राम बाण का, आ, को राम बाण की तरह समझ रही है, ऐसा नहीं है, लेकिन राम बाण की तरह चलाएगी ये जरूर है।
आप कहेंगे मैं इतनी फिलोसॉफिकल घुमा की बात क्यों कर रही हूँ, तो ये समझने की ज़रूरत आपको इसलिए है क्योंकि थोड़ा सा जहन आपको लगाना ही पड़ेगा। अगर आप अपना इस दिमाग को ज़रा जोर नहीं देंगे तो आपको ये समझ आ जाएगा कि कोई भी अमर नहीं है। मैं इंसान की बात नहीं कर रही हूँ, मैं एक, एक सिस्टम की भी बात कर रही हूँ, मैं नेता के एक छवि की भी बात कर रही हूँ, मैं एक माहौल में फैले आडंबर की भी बात कर रही हूँ। यहाँ पर सीधी सी बात है, राम बाण बनाया जा रहा है, राम के नाम पर भुनाया जा रहा है, ये तो आप भी समझ रहे हैं और मैं भी समझ रही हूँ, लेकिन वो कैसे हो रहा है? आपके गली नुक्कड़ में कई लोग आपको अचानक आम आदमी ऐसा दिखाई देता है कि उस पर उसका बड़ा असर है। दरअसल वो असर बड़ा नहीं है, वो अभी खोखली स्थिति चल रही है। जो असर दिख रहा है और जिसको राम राम बोलते आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, मेरे साथ भी ऐसा हो सकता है, तो वो व्यक्ति दरअसल खुद उनके ही पन्ना प्रमुख के अंतर्गत जो लोग आते हैं, मोहल्ले में जो आरएसएस के लोग पहुंचे हैं, उन्होंने ये तैयार किया है, ये लेयर तैयार हो रही है। ये राम राम कहने वाले जो लोग हैं, ये जो प्लेन में डपली बजाकर लोग जा रहे हैं, ये कौन लोग हैं, ये माहौल कौन बना रहा है? ये आप और हम जो बैठे हैं देख रहे हैं, हम में से तो कोई नहीं है। ये दरअसल एक बहुत अच्छी खूबसूरत तरीके से बनाई गई स्ट्रैटेजी है। ये एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जो लोगों की भावनाओं को जगा रही है। और ये जो प्लान शुरू किया गया एग्जैक्टली 22 जनवरी का, वो दरअसल इसलिए किया गया कि मंदिर अगर थोड़ा सा लेट तैयार होता तो चुनाव तक जाते जाते राम के नाम पर लोगों की भावनाओं को जगाने में वक्त लगता, तब तक चुनाव हो जाते और राम के मंदिर के होने का कोई फायदा नहीं होता। इसीलिए इस तारीख को बड़े तरीके से चुनकर तय किया गया है। इस तारीख को इसलिए 22 जनवरी को रखा गया है क्योंकि जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, अप्रैल का जो ये महीना है, इसमें पूरा वक्त मिलेगा अच्छे से इसे भुनाने को। यहाँ तक कि आरएसएस की जो विदेशी संस्थाएं हैं, विदेशी विंग जो इनकी है, वहां पर भी इन्होंने इसको एक्टिव करना शुरू कर दिया है। आरएसएस के लोग इस वक्त सबसे ज्यादा हैं तादाद में। आप जानते हैं कि आरएसएस की स्ट्रेंथ दुनिया की सबसे बड़ी संस्था की स्ट्रेंथ है। तो ये जान लीजिए कि ये जो स्ट्रेंथ है, इसको संदेश दिया जा चुका है कि लोगों के मन में राम राम भेजना है। जो आरएसएस से जुड़े हैं वो तो जुड़े हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो राम से जुड़ जाएं, ऐसा माहौल पूरा बनाया जा रहा है। अब यहां पर ये तैयारी की जा रही है। नंबर वन मैंने आपको बताया कि युवा छिटक रहा है। नंबर टू मैंने आपको बताया कि राम के नाम पर किस तरह से पूरी तैयारी और पूरी स्ट्रैटेजी तैयार इस तरह से की जा रही है कि 24 के इस चुनाव में उनको सीधा फायदा हो सके। अब मैं आपको एक खास बात बताने जा रही हूँ। दरअसल क्या है कि जब आप राम नाम की बात कर रहे हैं तो उससे पूरा काम नहीं चलेगा, ये BJP जान रही है। वो कुछ परसेंटेज तक इसको इफेक्ट कर सकती है। पिछले दिनों आपने देखा किस तरह से विपक्ष के लोग, इंडिया गठबंधन के लोग टूटने शुरू हो चुके हैं। सबसे बड़ी कहानी यहाँ पर सामने नजर आती है, किस तरह से टूट रहे हैं एक एक करके। नीतीश वहां से टूटे, फिर जयंत को तोड़ने की पूरी कोशिश की गई, उनको भी दो लोकसभा, एक राज्यसभा, एक विधान परिषद दिया गया। और इसी तरह से अंदर ही अंदर खाने mamata बनर्जी से बात चल रही है, अंदर अकाली दल से बात चल रही है। आप ये समझिए कि किस तरह विपक्ष को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। मायावती को अंदर खाने अपने साथ पहले ही मिला चुकी है BJP. यहां पर तो अभी इस हद तक बात जा रही है कि akhilesh yadav तक डोरे डालने की कोशिश की जाएगी, कि उनको भी अपनी तरफ लाने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि ये लोकसभा का चुनाव है और रीजनल पार्टीज को अगर जितना ज्यादा अपनी तरफ ला सके BJP, उतना बड़ा नुकसान वो congress को करेगी। लेकिन यहाँ पर congress की भी बहुत सारी कमियां हैं जो कि इस पूरी चाल को समझने की जगह एक अलग ही लीक पर चल रही है। लेकिन ये भी सच है कि congress का भारत जोड़ो न्याय यात्रा हो या भारत जोड़ो यात्रा हो, ये लोगों पर इम्पैक्ट कर रही है। ये असर इसलिए कर रही है क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी साफ-साफ सामने आ रही है। इस ये जो वक्त आ चुका है, ये वो वक्त है जब BJP को चिंता करने की जरूरत है। लेकिन BJP यहाँ पर चिंता ना करके आगे की तैयारी में लग गई है। वो जानती है कि उसका कोई जादू नहीं है, वो जानती है कि जनता के जहन पर जितनी बार जो चाप छाप छोड़ी जाएगी उतना ज्यादा उसका असर दिखाई देगा। उस काम पर वो लगी हुई है। BJP ये जानती है कि मेरे पास अगर इस वक्त लोगों की स्ट्रेंथ कमजोर हो रही है तो मुझे कहां से जुटानी है, इसलिए विपक्ष को अपने साथ जोड़ने की कोशिश यहां पर हो रही है। नीतीश के साथ जो मैनेजमेंट किया गया उसी के साथ वो उधर मांझी को ले आए, फिर इधर बिहार में अगर आप देखें तो सिर्फ आरजेडी इस तरह से सामने दिखाई देती है जो कि विपक्ष में दिखाई दे रही है। और अब आगे की जो तस्वीर दिख रही है उसमें लगभग सभी रीजनल पार्टीज को लोकसभा चुनाव में BJP काफी हद तक अपने साथ अंदर खाने मिलाने की पूरी कोशिश करने जा रही है। तो आप ये मान लीजिए कि इस वक्त BJP ने काफी हद तक अपनी तैयारी पूरी की है इस स्थिति को लेकर, क्योंकि वो ये जान रही है कि इस बार उन्हें काफी ज्यादा नुकसान होने वाला है। बिहार के नुकसान को पूरा करने के लिए नीतीश का दामन थाम लिया है। उत्तर प्रदेश का नुकसान जो है वो ज्यादा इस बार नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन जो भी है उसके लिए जयंत के साथ में ये कोशिश की जा रही है कि वहां से थोड़ी बहुत चीजें बैलेंस हो जाएं। मायावती के साथ पहले अंदर खाने अच्छी खासी बातचीत पूरी हो चुकी है, तो मायावती के जरिए भी पूरे उत्तर प्रदेश में अपने नुकसान को बचाने और सामने के विपक्ष को नुकसान करने की पूरी तैयारी यहां पर दिख रही है। वहीं पर सबसे बड़ी बात यह नजर आ रही है कि इस वक्त BJP को यह मालूम है कि इस चुनौती को पार पाने के लिए उसे एक बड़े प्रोपेगेंडा की जरूरत पड़ेगी और वो प्रोपेगेंडा पूरी तरह से उनका टीवी के जरिए पूरे होने जा रहा है। टीवी में काफ़ी सारे चैनल हैं जो कि इस वक्त उनके लिए पहले से ही एक पटकथा बनाना शुरू कर चुके हैं, उनके लिए काम करना शुरू कर चुके हैं और अब भी कई चैनल ऐसे हैं जो कि लगातार उनके खेमे में शामिल हो रहे हैं और उनके साथ काम करने की तैयारी कर रहे हैं। तो ऐसे में आपका प्रचार प्रसार पूरी तरह से कंट्रोल आ चुका है। विपक्ष के नेताओं पर कंट्रोल बनाने की पूरी कोशिशें BJP यहाँ पर चल रही हैं। वहीं पर अगर हम बात करते हैं युवाओं के नाराज होने को लेकर, उसका तोड़ BJP ढूंढ नहीं पा रही है। युवा जिस तरह से BJP से छटका है और उनके साथ तैयार नहीं है अब आने को, इसको लेकर के काफी ज्यादा चिंता BJP को इस वक्त हो रही है, क्योंकि BJP में इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी यही है कि चुनाव के समय में युवा का साथ उसे मिल जाए, लेकिन युवा जिसे अभी तक नौकरी नहीं मिली वो अपना साथ उनको कैसे देगा, ये सोचने की बात है। और यहाँ पर सबसे बड़ी कमी यही है कि सरकार के पास उनको देने के लिए नौकरियां भी उस स्तर पर नहीं बची हैं, या यूं कहें कि इन्होंने नौकरियों के लिए और रास्ते नहीं निकाले हैं। BJP के लिए चिंता बहुत ज़्यादा बड़ी बनी हुई है। ऐसे में BJP विपक्ष पर वार कर रही है लगातार और विपक्ष को कमज़ोर करने की कोशिश कर रही है, उसे काटा छाटी कर रही है। अगर वो विपक्ष टूटता है और ख़ासतौर से ऐसा विपक्ष जिसके पास युवा भी साथ में जुड़ा हुआ है, तो फिर BJP के लिए ये सीधा वन गो हो जाएगा इस चुनाव को जीतने के लिए। यहाँ पर BJP की स्ट्रैटेजी चारों खाने काम कर रही है, चारों तरफ से काम कर रही है। BJP के पास पहले से ही अपनी सर्वे रिपोर्ट आ चुकी है जिसमें ये तमाम बातें दिखाई दे रही हैं जो मैंने आपको चर्चा में बताई हैं। सर्वे रिपोर्ट में उन्होंने कई कैंडिडेट्स के नाम निकाल लिए हैं, कईयों के नाम फाइनल करने जा रहे हैं। अपने ज़्यादातर अट्ठानवे प्रतिशत कैंडिडेट्स को BJP ये बता चुकी है कि उन्हें इस बार सांसद का चुनाव लड़ना है और उसकी तैयारियां वो तमाम लोग कर चुके हैं। जिस गुपचुप तरीके से ये पूरा काम चल रहा है, आप ये मान लीजिए कि BJP के पास सबसे बड़ा हथियार यही है इस वक्त कि वो बड़ी सीक्रेसी के साथ काम कर रही है, जिसकी भनक ज़्यादा लोगों को नहीं हो पा रही है। ऐसे में एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी की पूरी पूरी रिपोर्ट बनाने के लिए उन्होंने अपने बड़े नेताओं को लगा दिया है। यहाँ तक कि अपने राज्यसभा के चेहरों को अब लोकसभा चुनाव में उतारकर उनसे चुनाव लड़वाने की तैयारी भी करने की एक बड़ी वजह यही है कि BJP के पास उसकी सर्वे रिपोर्ट आ चुकी है, जिसमें साफ दिख रहा है कि BJP उस तरह से सीटें नहीं ला पा रही है जैसा कि पहले ला सकती थी। मैं आपको यह भी बता दूं कि राम मंदिर के इस प्रोपेगेंडा को पूरा तैयार करने के बाद और इस पूरी तैयारी को आगे लोगों के जहन तक, उनके दिलों तक पहुंचाने के बाद BJP के पास एक नया इनपुट जरूर आया है और वो इनपुट यही बताता है कि राम मंदिर के मुद्दे को सामने लाने से उन पर फायदा होगा, उनको इसका सीधा फायदा मिलेगा। इसीलिए उन्होंने अपने तमाम पन्ना प्रमुख से लेकर के तमाम विंग को एक्टिव कर दिया है, चाहे वो विदेश में हो चाहे देश में हो, कि वो राम मंदिर के नाम पर लोगों तक इस संदेश को लेकर के जाए। खास तौर से हल्द्वानी वाली घटना होने के बाद भी ये रिपोर्ट साफ कहती है कि राम मंदिर का असर जो है वो लोगों पर आगे अब ज़्यादा दिखना शुरू हो जाएगा।
दोनों ही पक्षों में अलग-अलग तरह की पूरी एक सीमा के पार जाने की भावनाएं दिखाई देने लगेंगी और इसी का सीधा फायदा BJP को होगा। चुनाव के लिए इस वक्त BJP ने ये तैयारी करके ये जरूर जता दिया है कि BJP भले ही जनता के दिलों में कमजोर हो रही हो, लेकिन पैसे में और तैयारी में वो आज भी मजबूत है, जिसका सामना सीधे-सीधे विपक्ष को करना है। लेकिन साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि इंडिया गठबंधन की जो तैयारी हुई, जो उसकी पूरी नींव रखी गई, बावजूद इसके कि नीतीश कुमार ने बड़ा धोखा दिया है, इंडिया गठबंधन की ताकत की वजह से BJP के हाथ पांव फूले हुए हैं। BJP ये जानती है कि अगर इंडिया गठबंधन का तीर सही जगह जाकर के लगा तो इससे सबसे ज्यादा जख्मी BJP ही होने वाली है। इसीलिए वो इंडिया गठबंधन पर नजरें गड़ाए हुए हैं और एक-एक करके उसके मजबूत और कमजोर खिलाड़ियों को तोड़ना शुरू कर चुकी है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.